आप ठहर जाएंगे तो चलेगा, आपकी सोच नहीं ठहरनी चाहिए, क्योंकि अगर सोच ठहर गई तो जिंदगी बिना किसी सोच के गुजर जाएगी। नमस्कार दोस्तों, Readers Books Hub में आपका फिर से स्वागत है और आपसे बातें कर रहा हूँ Rich Dad Poor Dad की, जिसे लिखा है रॉबर्ट टी कियोसाकी ने। बात सन उन्नीस सौ सैंतालीस की है। दुनिया की सबसे बड़ी फूड चेन मैकडोनाल्ड के फाउंडर रे क्रॉक ने एक एमबीए क्लास में एक स्पीच दी। बहुत ही शानदार स्पीच, लोगों ने बहुत तालियां बजाई। स्पीच के बाद एमबीए के स्टूडेंट ने उनके साथ वक्त बिताना चाहा, उनसे रिक्वेस्ट की कि सर थोड़ा टाइम हमारे लिए स्पेयर कर लें। बातों बातों में रे क्रॉक ने एक सवाल किया, क्या आप लोग जानते हैं कि मैं किस बिजनेस में हूँ? अब क्योंकि वो मैकडोनाल्ड को रिप्रेजेंट कर रहे थे तो सभी जानते थे कि आप हम बर्गर बेचते हैं, फूड बिजनेस में हैं। बच्चों ने वही जवाब दिया। इस बात पर रे क्रॉक हंसने लगे। उनका असली बिजनेस तो रियल एस्टेट का है, क्योंकि मैकडोनाल्ड के लिए हर लोकेशन का चुनाव बहुत ही सोच समझकर और रेडी करके किया जाता है। जहां उनकी फ्रेंचाइजी बनाई जाती है वो ज़मीन भी साथ ही बेची जाती थी। तो इसका सीधा मतलब ये था कि फ्रेंचाइजी खरीदने वाले उस वक्त वो ज़मीन भी खरीदते थे। तो इस तरह से एक रियल एस्टेट बिजनेस भी हो गया। और ठीक यही सबक रॉबर्ट टी कियोसाकी के रिच डैड ने उन्हें सिखाया कि अक्सर लोग खुद के लिए छोड़कर बाकी सबके लिए काम करते हैं। वो टैक्स पे करके गवर्नमेंट के लिए काम करते हैं, उस कंपनी के लिए काम करते हैं जहां वो नौकरी करते हैं। और ये सब इसलिए क्यों-, क्योंकि हमारा education System ही ऐसा है। स्कूल हमें एम्प्लॉय बनाना सिखाता है, एम्प्लॉयर नहीं। जो आप पढ़ते हैं वो आप बनते हैं, इसीलिए हमेशा सही पढ़ें। अगर आपने साइंस पढ़े तो आप डॉक्टर बनेंगे, मैथ्स पढ़े तो इंजीनियर बनेंगे, मतलब आपने जो पढ़ा वही आप बनेंगे। अब मुसीबत ये है कि इससे छात्रों का कोई भला नहीं होता, क्योंकि नौकरी और बिजनेस के बीच का फर्क में उलझ कर रह जाते हैं। जब कोई पूछता है कि आपका बिजनेस क्या है तो आपको ये नहीं बोलना चाहिए कि मैं तो एक डॉक्टर या एक बैंकर हूँ, क्योंकि वो आपका प्रोफेशन है, बिजनेस नहीं। वो प्रोफेशन है जिसे आप लोगों की सेवा करते हैं, वो प्रोफेशन है जिसे आप अपना घर चलाते हैं। अमीर बनने के लिए प्रोफेशन नहीं, बिजनेस की ज़रूरत है। कहने का मतलब कि आप जो कुछ भी करते हैं उसे अपना बिजनेस बनाइए, नौकरी नहीं। अपनी सारी उम्र दूसरों के लिए काम करके उन्हें अमीर करने में बर्बाद ना करें, बल्कि खुद की ज़िंदगी को खुशहाल करने के लिए खुद काम करें। बहुत से लोगों को इस बात का एहसास बहुत देर में होता है। जो उनका हाउस लोन है उनकी जान ले रहा है और फिर उन्हें लगता है कि जिसे वो एसेट्स मानते हैं वो दरअसल उनकी लायबिलिटी बन गया है। जैसे उन्होंने कार ली तो उससे जुड़ी तमाम खर्चे अपनी उनकी लायबिलिटीज़ बन गए। उन्हें पूरा करने के लिए नौकरी ज़रूरी है और अगर कभी वो सेफ जॉब उनके हाथ से निकल गई तो फिर उनकी मुसीबतें शुरू हो जाएंगी। इसलिए हमें अपनी सेविंग पर, अपनी बचत पर, अपनी एसेट्स पर इतना ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। हम कितना कमा रहे हैं उससे ज़्यादा हम कितना सेव कर रहे हैं उस पर ध्यान देना चाहिए। और फाइनेंशियली सिक्योर होने का यही एक सिंपल तरीका है। आप कितने अमीर हैं ये जानने का सही तरीका नेटवर्थ इसलिए नहीं है क्योंकि जब आप एसेट्स भेजते हैं तो उन पर भी टैक्स लगता है। आपको उतना पैसा नहीं मिलता जितना कि आप सोचते हैं। तो आपकी बैलेंस शीट के हिसाब से आपको जितना भी पैसा मिलेगा उस पर आपको टैक्स देना पड़ेगा। अब इसका मतलब क्या हुआ कि क्या सब कुछ छोड़ दें जो कर रहे हैं, सब कुछ छोड़ दें, नौकरी ना करें? नहीं, रॉबर्ट टी कियोसाकी ये बिल्कुल नहीं कहते कि जो कुछ भी आप कर रहे हैं उसे छोड़ दें, जो नौकरी कर रहे हैं उसे छोड़ दें। अपनी नौकरी करते रहिए, साथ ही एसेट्स भी जमा करते रहिए। और एसेट्स से उनका मतलब है कि सही और असली मायने में एसेट्स वो हैं। वो ये नहीं कहते कि कार खरीद लीजिए, क्योंकि कार एसेट्स नहीं है, क्योंकि जैसे ही आप उसे सड़क पर उतारेंगे उसका रेट घट जाएगा, उसकी कीमत घट जाएगी। जितना हो सके खर्चों में कटौती करिए और लायबिलिटीज को घटाइए। तो बड़ा सवाल ये आता है कि किस तरह के एसेट्स खरीदने जाने चाहिए। कुछ एग्जाम्पल इस तरह से समझे जा सकते हैं कि ऐसा बिजनेस करें जहां आपकी मौजूदगी जरूरी ना हो, मतलब अगर वहां पर ना भी रहें तो आपका काम चलता रहे, दूसरे लोग आपके लिए काम करते रहें और बस वही आपका बिजनेस है। दूसरा, आप कह सकते हैं कि रियल एस्टेट में पैसा लगा सकते, लैंड खरीद सकते हैं, स्टॉक और बॉन्ड खरीद सकते हैं। आजकल बहुत सारी पॉलिसीज आ गई हैं, उन्हें समझे और इन्वेस्ट करें। जब एसेट्स खरीदें तब अपनी पसंद की चीजों पर पैसा लगाएं, क्योंकि आपका मन होगा तभी आप उसमें ध्यान दे पाएंगे। अगर उसमें आपकी रुचि नहीं होगी तो आप उसे बेहतर समझ नहीं पाएंगे। रॉबर्ट टी कियोसाकी को रियल एस्टेट और स्टॉक्स में रुचि थी, खासकर छोटी कंपनियों में इन्वेस्ट करने में। तो उन्होंने अपने रिच डैड की सलाह पर अपनी नौकरी कभी नहीं छोड़ी। वो जॉब करते रहे, साथ ही अपने एसेट्स कॉलम को बड़ा और मजबूत बनाते रहे। उन्होंने अपना कमाया हुआ एक एक पैसा बेकार खर्च नहीं किया, उसे सेव किया। वो हमेशा ये मानकर चलते रहे कि पैसे की उन्हें जरूरत नहीं है, वो उसके मालिक हैं, गुलाम नहीं है। अगर आपको लगता है कि लग्जरीज लाइफ जीना चाहते हैं, लग्जरी चीजें खरीदना चाहते हैं, शौक से खरीदिए, क्योंकि बड़ी बात नहीं है। पर जैसे ही आपको ये विचार आए, ये भी जरूर सोचिए कि अमीर और गरीब में बस यही फर्क है। जहाँ पर मिडिल क्लास आदमी या गरीब आदमी पैसा आते ही लग्जरी में खर्च करते हैं, वहीं अमीर आदमी उसे सबसे बाद में खरीदता है। तो यही सीक्रेट है अमीरों के और अमीर होने का और गरीबों की बढ़ती गरीबी का।